देखिए, अभी जो Mallikarjun Kharge जी का बयान भी सामने निकल कर आया है, ये एक बार फिर से प्रमाण है और पुष्टि करता है जो हम पहले दिन से कह रहे थे कि congress पार्टी में आंतरिक चुनाव के नाम पर दरअसल फर्जीवाड़ा हो रहा है और दरअसल congress पार्टी और आंतरिक चुनाव, congress पार्टी और आंतरिक जवाबदेही, congress पार्टी और आंतरिक लोकतंत्र, ये एक साथ एक स्टेटमेंट में, एक सेंटेंस में आ ही नहीं सकते। और इसीलिए जो Mallikarjun Kharge जी कह रहे हैं कि वो परिवार के इशारे पर ही चलेंगे, तो ये चुनाव की प्रक्रिया तो थी ही नहीं, ये दरअसल प्रोसेस था अगले Remote Control को ढूंढने का जो प्रथम परिवार के प्रॉक्सी प्रेसिडेंट के रूप में काम करेगा। जैसे Manmohan Singh ji यूपीए के समय पर sonia gandhi जी के द्वारा Remote Control द्वारा संचालित थे, वैसे खडगे जी जिनको ऑफिशियल कैंडिडेट की तरह प्रस्तुत किया गया है, जिनका जीतना लगभग तय है और ऐसे बड़े-बड़े नेताओं ने पहले ही ये घोषणा कर दी है, ये उनके प्रॉक्सी प्रेसिडेंट के रूप में काम करेंगे, ये आज उसकी पुष्टि हो चुकी है। और देखिए, इसीलिए इस Mallikarjun Kharge जी के अलावा भी चिदम्बरम जी ने पहले ही कहा था कि अध्यक्ष चाहे कोई भी बने, प्रीएमिनेंट पोजीशन गांधी परिवार की होगी। मुरलीधरन जी ने कहा था कि अगर अध्यक्ष बनना है तो नेहरू परिवार का हाथ जिस पे होगा वही बन सकता है। दिग्विजय सिंह जी ने भी यही बात की थी। और जो आंतरिक चुनाव के नाम पर इतने दिनों से ड्रामा चल रहा था, दरअसल डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की मैच जैसे होती है वो कुश्ती नहीं नूरा कुश्ती होती, ये भी नूरा कुश्ती थी। और खुद SHASHI THAROOR जी ने ये कैंडिडेट, कैंडिडेट कन्फेशन किया था कि देखिए अनइवन प्लेइंग फील्ड है कि एक ही प्रत्याशी को ऑफिशियल प्रत्याशी के रूप में प्रस्तुत किया जा रहा है। इलेक्टोरल रोल्स को लेकर कई सवाल किए थे, 22 वर्ष में चुनाव नहीं होता, ये भी उन्होंने खुलासा किया था। तो आज कुल मिलाकर सामने आ चुकी है बात कि ये congress पार्टी नहीं, ये एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, ये एक परिवार की कंपनी है, ये फैमिली फर्म है। और आज इसीलिए ये चुनाव नहीं केवल चयन की प्रक्रिया है, अगला Remote Control कौन होगा उसके चयन की।